नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगी मीन राशि का सितंबर माह 2018 में कैसा जाएगा। सितंबर माह मीन राशि के लिए क्या लेके आया है, आओ दर्शकों हम चर्चा करें इस बात की। मीन राशि के पंचम भाव में जहाँ राहु चल रहा है, वहाँ छठे भाव में सितंबर माह के प्रारंभ में ही सूर्य व बुध का आदित्य योग बन जाएगा। सप्तम भाव खाली है, अष्टम भाव में गुरु व शुक्र जैसे शुभ ग्रह बैठे हैं और दशम भाव में शनि विराजमान है और एकादश भाव में जो है वो मंगल की केतु के साथ युति है। इस प्रकार कुंडली में अभी तक हम जानते हैं मीन राशि के जातक काफ़ी स्ट्रगल कर रहे हैं, ये साल काफ़ी टफ जा रहा है। रीजन क्या है कि उनकी कुंडली में जो दो मने मेन बड़े ग्रह हैं गुरु और शनि, उनका गोचर जो है उनके लिए नेगेटिव है। गुरु अष्टम में चल रहा है और शनि दशम भाव में चल रहा है, जिसके कारण उनके कार्य में बार बार बाधा आ रही है। पर अब सितंबर का महीना उनके लिए राहत लेके आया है। इस महीने में छठे भाव में सूर्य व बुध आदित्य योग बनने से उनके उनके ऋणों में पारा हो, हो जाएगा। जो ऋण कर लेना चाहते थे ऋण का चुकारा हो जाएगा, ऋण से उनको मुक्ति मिलेगी, उनका स्वास्थ्य अच्छा हो जाएगा। शत्रु उन पर जो हावी होते थे शत्रुओं का हावी होना बंद हो जाएगा। सूर्य के पंचम भाव में रहने से मन में जो बेचैनी रहती थी अब मन आप उत्साह उमंग महसूस करेगा। इधर अगर वो प्रॉपर्टी को बेचना चाहते थे, कभी काफ़ी समय से उसकी प्रॉपर्टी पड़ी हुई थी, वो प्रॉपर्टी बेचने का भी मंगल एकादश भाव में बैठा है, आप प्रॉपर्टी बेच सकती है। और अचानक ही ऐसा बनेगा क्योंकि मंगल और केतु की युति है, प्रॉपर्टी आपकी बिकेगी भी और पैसा भी मिलेगा। और साथ ही अष्टम भाव में शुक्र जो है स्वराशि का बैठ गया तुला राशि में, जो धन भाव के लिए बहुत अच्छी स्थिति है। तो ओवरऑल कुंडली में धन की स्थिति भी जो है आप लोगों की बहुत अच्छी बन गई। आपके लिए दो ग्रह जो है नेगेटिव इफेक्ट दे रहे हैं, वो एक गुरु और एक शनि। पर ओवरऑल आपकी जो साल में हम अगर स्थिति को देखें तो बहुत समय बाद ऐसी स्थिति आई है कि मीन राशि वालों के सूर्य, बुध, मंगल और शुक्र जैसे बड़े बड़े ग्रह जो उनकी कुंडली में अच्छे भाव के स्वामी हैं, मंगल जो उनके भाग्य भाव का स्वामी है। अब की बार आपको सितंबर माह में पूरे माह आपको भाग्य का पूरा साथ रहना है, भाग्य से आपको फल मिलने हैं। जो धन भाव का स्वामी और तृतीय भाव का स्वामी है, गुप्त स्थान से अचानक आपको पैतृक संपत्ति में अगर आपका कोई कोर्ट केस चल रहा है तो इस इस माह अगर उसका निपटारा होता है तो आपको लाभ मिलेगा उस कोर्ट केस में, क्योंकि पैतृक संपत्ति के भाव में शुक्र जैसा शुभ ग्रह बैठा हुआ है। और आप अपनी हेल्थ भी अच्छी इंप्रूव करेंगे इस समय, क्योंकि रोग स्थान पर सूर्य बुध आदित्य योग बना है। आपके शत्रु जो आपके ऊपर पहले हमला करने की कोशिश कर रहे थे, आपको अपने शत्रुओं से भी निपटारा मिलेगा। यानी सितंबर का माह का महीना जो है वो मीन राशि के जातकों के लिए अच्छी खुशी लेके आया है। और हम तो जानते ही हैं, आपको इस बात का जानकारी भी होगी क्योंकि आप सब देखते रहते हैं। अक्टूबर का महीना मीन राशि के जातकों के लिए और खुशियां लेके आने वाला है। पर शायद शुरुआत उनकी सितंबर माह से शुरू हो गई है कि उनकी जो स्ट्रगल चल रही थी अभी तक कि वो अपने शत्रुओं से भी परेशान चल रहे थे, बीमार भी चल रहे थे, मन में टेंशन भी थी, चिंता भी थी, उनसे अब काफ़ी हद तक निपटारा मिल जाएगा। उनको बस ध्यान रखना है कि माह की चा, चार सितंबर, पाँच सितंबर, बारह सितंबर, तेरह सितंबर, चौदह सितंबर, बाईस सितंबर, तेईस सितंबर और चौबीस सितंबर को जो है वो अपना स्वास्थ्य का ध्यान रखें।
अच्छा ये जो सूर्य मंगल बुध शुक्र की पोजीशन अच्छी हुई है, ये आपके साथ रहेगी सत्रह अठारह सितंबर तक। और सत्रह अठारह सितंबर के बाद थोड़े ग्रह गोचर बदलेंगे, इसलिए आपको थोड़ी सावधानी ये रखनी है कि अठारह उन्नीस सितंबर के बाद अगर आप यात्रा पर जाते हैं तो यात्रा में अपना विशेष रूप से ध्यान रखें। ऐसी कोई ऐसी कोई चीज़ ना खाएँ जिससे आपका स्वास्थ्य खराब हो, वाहन सावधानी से चलाएँ। और साथ ही आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि आपको बिना बात पे किसी से कोई विवाद नहीं लेना और किसी बात की कोई टेंशन नहीं करनी, क्योंकि सूर्य बुध जो है सत्रह अठारह सितंबर के बाद थोड़े से नेगेटिव हो जाएंगे। आपको तीस सितंबर तक का समय बहुत अच्छी तरीके से निकाल लेना है, क्योंकि आने वाला अक्टूबर का माह गुरु वृश्चिक राशि में प्रवेश करने के साथ ही आपके लिए खुशियां लेके आ रहा है। इसके साथ ही दर्शकों, मैं अपना वीडियो समाप्त करती हूँ। और दर्शकों, मेरी आप लोगों से प्रार्थना है कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए, जिससे मेरे नोटिफिकेशन आप तक आ जाएं। मैं दर्शकों आशा करती हूँ आपके वीडियो में मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।